Doubtnut पर होगा अब आपके सारे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स डाउट्स का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
इस क्वेश्चन बोल रहा है कि एक एक्सरे है, ठीक है, जो कि एमिट मतलब एक्सरे एमिट हो रही है, कॉपर का टारगेट है और molybdenum का टारगेट है, मतलब दोनों मिक्स हैं, ठीक है, दोनों यहाँ पर एलिमेंट मिक्स है, उसके साथ कोई एक impurity भी है, impurity एलिमेंट भी उसके साथ है, जिसकी वजह से जो wavelength वहाँ पर मिल रही है वो क्या मिल रही है, 22.85 न्यूटन मीटर नैनोमीटर की, ठीक है, K_(alpha) लाइन की बात कर रहा है यहाँ पर। और इंडिविजुअल अगर देखा जाए, अगर इंडिविजुअली दोनों कॉपर को और molybdenum को अगर देखा जाए तो दोनों से जो wavelength आती है वो आती है 15.42 nm की और 7.12 nm की, लेकिन ये impurity की वजह से wavelength हमें जो मिल रही थी वो कितनी थी, 22.85 न्यूटन सॉरी नैनोमीटर की। सो हमें यही बताना है कि जो impurity उसमें है उस impurity का atomic number क्या होगा, मतलब impurity को आइडेंटिफाई करना है कि वो क्या होगा, ठीक है। इसके लिए कॉपर का atomic number हमें पता है और molybdenum का हमें atomic number दिया गया है, ठीक है। सो यहाँ से हम देखेंगे तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम मोजले लॉ का यूज़ करेंगे, ठीक है, अकॉर्डिंग टू मोजले मोजलेज लॉ, ठीक है। मोजले लॉ के अकॉर्डिंग अगर देखें तो क्या होता है, जो फ्रिक्वेंसी होती है मतलब न्यू, ये इक्वल होती है A into Z minus B के, ठीक है। सो यहाँ पर दो चीज़ें हैं, यहाँ पर लेट से ये Z1 है हमारा, कॉपर के लिए हम क्या ले लेते हैं, Z1 ले लेते हैं और इसके लिए Z2 ले लेते हैं, ठीक है। इसको हम Z1 मान लेते हैं और इसको Z2 मान लेते हैं। तो इस तरह से हमारे पास दो इक्वेशन आ जाएंगी, ठीक है। या इसको हम इस इक्वेशन को थोड़ा सा और इस तरह से लिख सकते हैं, लैम्डा के फॉर्म में अगर लिखें तो ये हो जाएगा न्यू इक्वल्स टू होता है सी बाई लैम्डा और ये आ जाएगा हमारा A into Z minus B के, ठीक है। ये इक्वेशन हमें पता ही क्या है, मोजले लॉ इक्वेशन होती है, मोजले इक्वेशन होती है, ठीक है। सो हम दोनों एलिमेंट के लिए, कॉपर के लिए और molybdenum के लिए, हम दोनों के लिए यहाँ पर इक्वेशन इसको लिख लेते हैं। तो ये आ जाएगा C by lambda one equal है हमारा A into Z one minus B के, ठीक है। और इसी तरह से इसी तरह से हम Z2 के लिए लिखेंगे तो यह आ जाएगा C by lambda two equals to A into Z two minus B के, ठीक है। तो यहाँ पर दो इक्वेशन हमें मिल रही हैं इस तरह से। तो अब इन दोनों का हम रेशियो ले लेते हैं, लेट्स से ये इक्वेशन फर्स्ट है और ये हमारी इक्वेशन सेकेंड है, ठीक है। तो दोनों को जब रेशियो लेंगे तो क्या आ जाएगा, यहाँ से यहाँ से हम रेशियो लेंगे तो ये आ जाएगा lambda square root of lambda one sorry lambda two over lambda one आएगा, lambda two over lambda one हम ले रहे हैं इस तरह से, तो ये इक्वल आ जाएगा हमारा A into Z one minus B divide by हो जाएगा A into Z two minus B के, ठीक है। सो यहाँ से इसको हम लिख सकते हैं, यहाँ से अगर देखें तो इसको हम लिख सकते हैं यहाँ से Z one sorry lambda one और लैम्डा टू की वैल्यू हमें दे रखी कितनी है, seven point one two divide by है 15.42 और इनका क्या है, इनके पावर है वन बाई टू, मतलब स्क्वायर रूट है, ठीक है। तो ये इक्वल हो जाएगा, ए से ए कैंसिल आउट हो जाएगा। यहाँ पर हमारे पास क्या बचा, जेड वन और जेड टू। जेड वन की वैल्यू हमें पता है कितनी है कॉपर के लिए 29 और माइनस बी डिवाइड बाई इसका कितना दिया है molybdenum का, वो है 42 माइनस बी हो जाएगा, ठीक है। तो अब हम इसको सॉल्व कर लेंगे इन इक्वेशन, इस इक्वेशन को सॉल्व करते हैं। तो इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा लैम्डा वन ओवर लैम्डा टू, ठीक है, सॉरी यहाँ से इसको सॉल्व करेंगे, इसको इस तरह लिख लेते हैं। ये जो इक्वेशन आई है यहाँ से हम देख सकते हैं कि जो 42 बी है, 42 माइनस बी है, इसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं इधर 42 माइनस बी, ये इक्वल है हमारा, इसको सॉल्व करने के बाद 1.47, इसको सॉल्व करेंगे कितना आएगा 1.47 और मल्टीप्लाई बाई हो जाएगा 29 माइनस बी के, ठीक है। सो यहाँ से सॉल्व करेंगे तो जो बी की वैल्यू आएगी, बी इक्वल्स टू हमारे पास आ जाएगा 1.44 के, ठीक है। तो हमने क्या कर लिया, हमने कांस्टेंट बी की वैल्यू यहाँ पर फाइंड आउट कर ली है, ठीक है। अब हम इसको यूज़ कर लेंगे लैम्डा वन, लैम्डा की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए जो कि impurity है, ठीक है। तो लैम्डा वन ओवर लैम्डा हम यहाँ पर निकाल लेते हैं, इन दोनों का रेशियो ले लेते हैं, मतलब हम क्या कर रहे हैं, लेट्स से ये इक्वेशन वन है तो या वन टू इसको बोला था तो इसको इक्वेशन थ्री बोल देते हैं। तो इक्वेशन थ्री और वन से अगर हम देखें, इन दोनों इक्वेशन को हम कंसीडर कर रहे हैं, तो यहाँ से आ जाएगा लैम्डा वन ओवर लैम्डा की पावर वन बाई टू, ये इक्वल होगा Z minus one point four four divide by Z one minus one point four four, ठीक है। ये बी की वैल्यू हमने पुट कर दी और ए से ए कैंसिल आउट हो गया। सो फाइनली इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास लैम्डा वन और लैम्डा टू की वैल्यू तो हमें गिवन है यहाँ भी, यहाँ कितना है 15.42 और डिवाइड में आ जाएगा 22.85 जो impurity के साथ wavelength हमें मिल रही है, ठीक है। और इसका क्या है, इसका होल स्क्वायर है वन बाई टू के, मतलब स्क्वायर रूट ऑफ 15.42 ओवर 22.85, ठीक है। सो ये इक्वल है z minus one point four four divide by Z one की वैल्यू हमें दे गई है जो कि है 29 माइनस हो जाएगा 1.44। सो इसको सॉल्व करेंगे तो हमें फाइनली जो वैल्यू मिलेगी वो आ जाएगी यहाँ से इस तरह से, हमें निकालनी है z की वैल्यू, ठीक है, atomic number निकालना है तो z इक्वल्स टू आएगा 24 के, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो z इक्वल्स टू कितना आएगा 24 के। तो हम देखते हैं कौन सा ऑप्शन सही है इसके लिए, ठीक है। तो हम देखते हैं तो यहाँ पर जो थर्ड ऑप्शन है इसके लिए क्या होगा, राइट ऑप्शन होगा, ठीक है। तो जो impurity एलिमेंट था वो क्या था, उसका atomic number वो था 24।